आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो देख रहे होंगे, ये हैं sharad pawar। और मुझे लगता है कि देश की राजनीति की जब बात होती है और देश के राजनेताओं की जब बात होती है तो sharad pawar को हम लोग नहीं छोड़ सकते हैं, क्योंकि आप देखिए कि एक पावरफुल नेता माने जाते हैं sharad pawar। और आप देखिए कि एक लंबे समय से राजनीति में इनका दबदबा बना हुआ है। तो कुछ पिक्चर और आप लोग देख लीजिएगा, उसके बाद हम लोग sharad pawar के बारे में एक सामान्य जानकारी देखते हैं। ये आप देखेंगे sharad pawar की बेटी है और ये भी आप देखेंगे उनकी बेटी है और sharad pawar के भतीजे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं sharad pawar के बारे में। तो sharad pawar का जन्म होता है 12 दिसंबर 1940 को। कहाँ होता है? महाराष्ट्र के पुणे में इनका जन्म होता है। एक बार आप लोग महाराष्ट्र को देख लीजिए और महाराष्ट्र के बारे में एक सामान्य जानकारी जान लीजिए। देखिए आपको ये देखने को मिलेगा महाराष्ट्र, इसकी राजधानी मुंबई है। यहाँ अगर आप लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो 288 हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। एक बड़ा राज्य है, आप समझ रहे हैं। और इसलिए आप देखिए कि महाराष्ट्र काफी महत्वपूर्ण भी हो जाता है राजनीति की दृष्टि से भी। तो 1940 में इनका जन्म होता है और आप सभी जानते हैं कि 1940 में हम लोग एक तरह से उस समय अंग्रेजों के अधीन था, हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन था। तो आजादी के पहले ही sharad pawar का जन्म हो चुका था। sharad pawar के पिता का नाम गोविंद राव पवार था और वह बारामती के कृषक सहकारी संघ में काम करते थे। sharad pawar की माता की बात करें तो शारदाबाई पवार इनकी माता का नाम, और sharad pawar की माता पिता की 11 संतानें थी, आप समझ रहे हैं। और sharad pawar की पत्नी का नाम प्रतिभा पवार और दोनों की एक बेटी है। sharad pawar की बेटी का नाम है सुप्रिया सुले, वह सांसद हैं, आप जानते हैं, लोकसभा सदस्य हैं। और sharad pawar ने बारामती के सरकारी स्कूल से हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी की और इसके बाद उन्होंने पुणे विश्वविद्यालय के बीएमसीसी कॉलेज से पढ़ाई की आगे की। तो याद रखिए इनकी एक ही संतान है, वो बेटी है। और इनकी एक बड़ी रोचक कहानी है, इन्होंने अपनी पत्नी के सामने एक शर्त रखी हुई थी, उस पर हम लोग आगे चल के बात करेंगे जरूर। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। और एक इनके बारे में इंटरेस्टिंग कहानी है कि डॉक्टरों ने कह दिया था कि आप जो भी जरूरी काम हो आप लोग छह, आप छह महीने के अंदर निपटा लीजिए, क्योंकि छह महीने तक आप जिंदा रह पाएंगे। और आप देखिए कि उन बीमारियों को ये हरा के निकले हुए हैं और इसीलिए इनकी चर्चा काफी होती रहती है।
इनके अगर हम लोग राजनीतिक जीवन की बात करें sharad pawar के, तो महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री और आधुनिक महाराष्ट्र के शिल्पकार कहे जाने वाले यशवंत राव चौहान चौहान को sharad pawar का राजनीतिक गुरु माना जाता है। और sharad pawar ने अपनी राजनीति की शुरुआत कांग्रेस पार्टी से की थी और उन्होंने साल उन्नीस सौ सड़सठ में कांग्रेस पार्टी के टिकट पर बारामती विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा और इसके बाद साल उन्नीस सौ अठहत्तर में sharad pawar ने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी थी और जनता दल के साथ गठबंधन करके महाराष्ट्र में सरकार भी बनाई थी। आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए, देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिलती है, उसके कुछ सालों तक आप देखिए कि कांग्रेस का एक छत दबदबा रहता है। और आप देखिए एक ही मात्र पावरफुल पार्टी थी, कांग्रेस ही पार्टी थी। तो जितने भी उस समय के नेता हुए वो सभी पार्टी कांग्रेस ही पार्टी से निकले हुए थे। लेकिन उन्नीस सौ अठहत्तर में आप जानते हैं कि इंदिरा गांधी ने राष्ट्रीय आपातकाल लगाया और उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर तक लगा रहा। बड़े-बड़े नेताओं को आपने देखा होगा जेल में डाल दिया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा। उसके एक साल बाद sharad pawar कांग्रेस को छोड़ देते हैं। और आप देखिए उन्नीस सौ सतहत्तर में जब आप चुनाव हुए इमरजेंसी के बाद, तो आप देखेंगे कांग्रेस बहुत बुरी तरह से हार गई थी और इंदिरा गांधी भी अपनी सीट हार चुकी थी। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनते हैं sharad pawar और साल उन्नीस सौ अस्सी में इंदिरा गांधी ने महाराष्ट्र सरकार को बर्खास्त कर दिया और साल उन्नीस सौ तिरासी में sharad pawar भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सोशलिस्ट के अध्यक्ष बने। इसके बाद sharad pawar बारामती संसदीय क्षेत्र से लोकसभा चुनाव जीतकर पहली बार संसद पहुंचे। और आप सभी को एक और जानकारी दे देता हूं, अगर आप लोगों को विधानसभा का चुनाव लड़ना है, विधायक का चुनाव लड़ना है, तो आपकी उम्र कम से कम पच्चीस साल होनी चाहिए। और अगर देखिए इनका चुनाव कैसे होता है विधायकों का, आपकी अगर उम्र अठारह साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और लोकसभा सदस्य की बात करें तो अगर आपकी उम्र पच्चीस साल है तो आप लोग लोकसभा का भी चुनाव लड़ सकते हैं। इसमें भी आप देखिए अठारह साल के जो लोग हो चुके होते हैं उनका मतदाता सूची में नाम जुड़ जाता है, वही वोट करते हैं लोकसभा सदस्य के लिए। हालांकि उन्नीस सौ पचासी में महाराष्ट्र, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज करने के बाद sharad pawar ने संसद पद से छोड़ दिया और विधानसभा में विपक्ष के नेता बने। फिर आप देखेंगे साल उन्नीस सौ सतासी में sharad pawar वापस कांग्रेस पार्टी में शामिल हो जाते हैं और साल उन्नीस सौ अठासी में उन्हें महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनाया जाता है। और साल उन्नीस सौ नब्बे में हुए महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के बाद निर्दलीय विधायकों के समर्थन से sharad pawar एक बार फिर से राज्य के मुख्यमंत्री बनते हैं। राजीव गांधी की हत्या के बाद sharad pawar का नाम भी प्रधानमंत्री के दावेदारों में था। आप समझ सकते हैं कि इससे आप लोग उनकी पोजीशन का अंदाजा लगा सकते हैं कि जब आप देखिए कि राजीव गांधी की हत्या कर दी जाती है तो उसके बाद इनका भी प्रधानमंत्री बनने की रेस में नाम था। लेकिन कांग्रेस के संसदीय दल ने नरसिंह, नरसिंह राव को अगले प्रधानमंत्री के रूप में चुना और sharad pawar रक्षा मंत्री बनाए गए।
और साल उन्नीस सौ तिरानवे में जब महाराष्ट्र के तत्कालीन मुख्यमंत्री सुधाकर राव नायक ने पद छोड़ा तो sharad pawar को फिर से महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बना दिया जाता है। हालांकि साल उन्नीस सौ पंचानवे में विधानसभा चुनाव में शिवसेना बीजेपी गठबंधन ने कांग्रेस पार्टी को हरा दिया और आप सभी जानते हैं कि महाराष्ट्र में एक लंबे समय तक शिवसेना और बीजेपी की गठबंधन पार्टी का मुख्यमंत्री रहता है और sharad pawar को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा था और sharad pawar महाराष्ट्र की विधानसभा में विपक्ष के नेता बन जाते हैं। फिर आप देखेंगे साल उन्नीस सौ छियानवे में हुए लोकसभा चुनाव में उन्होंने जीत दर्ज करी और बाद में sharad pawar विधानसभा से त्यागपत्र दे और बारहवीं लोकसभा में विपक्ष के नेता चुने जाते हैं। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में जब वो बारहवीं लोकसभा भंग कर दी गई तब sharad pawar ने सोनिया गांधी के विदेशी मूल का होने का मुद्दा उठाकर कांग्रेस छोड़ दी थी और तारिक अनवर व पी ए संगमा के साथ मिलकर उन्होंने नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी का गठन किया था। और साल उन्नीस सौ निन्यानवे में हुए महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिला और sharad pawar को महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए कांग्रेस के साथ गठबंधन करना पड़ा, जिसके तहत विला, विलास राव देशमुख को मुख्यमंत्री और छगन भुजबल को उप मुख्यमंत्री बनाया गया था। फिर आप देखेंगे साल दो हज़ार चार आता है, इसमें लोकसभा चुनाव में जब कांग्रेस वापस सत्ता में आई तो sharad pawar को मनमोहन सरकार में कृषि मंत्री बनाया गया। इसके बाद साल दो हज़ार नौ के लोकसभा चुनाव के बाद sharad pawar मनमोहन सरकार में कृषि और उपभोक्ता मामलों के साथ साथ खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण में केंद्रीय मंत्री बनाए गए। इसके अलावा sharad pawar साल दो हज़ार पाँच में भारतीय क्रिकेट बोर्ड के और साल दो हज़ार दस में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष भी बने। दो हज़ार बारह में उन्होंने सन दो हज़ार चौदह का लोकसभा लोकसभा चुनाव न लड़ने का ऐलान भी किया था ताकि युवा चेहरों को मौका मिले और दो हज़ार चौदह में पवार राज्यसभा के लिए चुने जाते हैं। फिर आपने देखा होगा कि दो हज़ार बीस में भी पवार को राज्यसभा के लिए फिर से चुन लिया जाता है। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल छह साल का होता है और राज्यसभा का सदस्य का एक तरह से चुनाव होता है, आपके विधायकों द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है, डायरेक्ट जनता इन्हें नहीं चुनती है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अभी वर्तमान में sharad pawar साहब राज्यसभा में सदस्य हैं, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगर इनका खेल कूद में भी काफी दिलचस्पी रही है और इनके प्रशासन पे से भी कई बार जुड़े रहे हैं और संगठनों के मुखिया भी रह चुके हैं। मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन से भी जुड़े रहे हैं, महाराष्ट्र कुश्ती कुश्ती association, Maharashtra kabaddi association, Maharashtra kho kho association, Maharashtra Olympics association, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के उपाध्यक्ष, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष भी रहे हैं। और इनसे कुछ विवाद भी जुड़े रहे हैं। शरद पवारों का माना जाता है कि विवादों से पुराना नाता है।
sharad pawar के राजनीतिक जीवन में समय-समय पर विभिन्न विवादों में उनका नाम भी रहा है। उन पर भ्रष्टाचार, अपराधियों को बचाने, स्टाम्प पेपर घोटाले, जमीन आवंटन विवाद जैसे मामलों में शामिल होने का आरोप भी लगा। एनसीपी अध्यक्ष sharad pawar का नाम कई बार विवादों में भी रहा है। अब्दुल करीम तेलगी ने sharad pawar को लगभग 600 अरब रुपए के स्टैंप घोटाले का मास्टरमाइंड बताया था। 2007 में आप देखेंगे गेहूं आयात में हुए हजारों करोड़ों की धांधली में बीजेपी ने तत्कालीन कृषि मंत्री sharad pawar के इस्तीफे की मांग भी की हुई थी। 2009 में चीनी और 2011 में प्याज के दामों को लेकर भी sharad pawar को आ, को आरोपों का सामना करना पड़ा और sharad pawar का आरोप लगा कि उन्होंने आयातकर्ताओं को लाभ पहुंचाने के लिए इन खाद्य सामग्रियों के दामों में वृद्धि की थी। एक बात और क्लियर मान लीजिए आप लोग, जब आप लोग इस तरह के किसी पद पर होते हैं राजनीति में या किसी और क्षेत्र में होते हैं, तो आपको लोग पसंद करने वाले भी होते हैं, आपको नापसंद भी करने वाले होते हैं, आपके प्रशंसक होते हैं, आपके आलोचक भी होते हैं। तो हर नेता के साथ इस तरह का रहा। इनके बारे में जो दो हमने इंटरेस्टिंग पॉइंट बताए हुए थे उन्हें देख लीजिए। ये इन्होंने एक बार इंटरव्यू में इन दोनों घटनाओं का उल्लेख किया हुआ है। तो आप देखेंगे कि डॉक्टर ने जब sharad pawar से कहा कि छह महीने तक आप जिंदा रहेंगे, एक घटना क्या थी आखिर, क्यों कहा था ऐसा? एक प्रोग्राम में पवार ने बताया कि 2004 की लोकसभा चुनाव के दौरान उन्हें कैंसर का पता चलता है। और आप सभी जानते हैं कि पहले कैंसर के इलाज को लेकर बड़ी भ्रामक जानकारियां लोगों के पास रहती थी कि कोई इलाज नहीं है कैंसर का। आजकल तो आप देखिए हर रोग का, हर बीमारी का इलाज हो चुका है। तो ये इलाज के लिए न्यूयॉर्क गए, वहां के डॉक्टरों ने भारत के ही कुछ एक्सपर्ट के पास जाने को कहा और एग्रीकल्चर मिनिस्टर रहने के दौरान 36 बार रेडिएशन का ट्रीटमेंट लेना था। यह बहुत ही दर्दनाक होता था। सुबह 9 से 2 बजे तक शरद मिनिस्ट्री में काम करते थे और फिर 2:30 बजे अपोलो हॉस्पिटल में कीमोथेरेपी लेते थे। उसके बाद दर्द इतना होता था कि घर जाकर सोना ही पड़ता था। इसी दौरान एक डॉक्टर ने उनसे कहा कि जरूरी काम पूरे कर लें, आप सिर्फ 6 महीने और जी सकेंगे। पवार ने डॉक्टरों से कहा कि मैं बीमारी की चिंता नहीं करता, आप भी मत करो। पवार ने लोगों को नसीहत दी कि कैंसर से बचना है तो तंबाकू का सेवन तुरंत बंद कर दें। और आप सभी जानते हैं कि ये कैंसर को हरा के बाहर आ चुके हैं और अभी स्वस्थ हैं। इन्होंने पत्नी के सामने जब इनकी शादी होती है तो कहते हैं कि इन्होंने एक शर्त रखी थी। ये भी आपको बता दूं कि sharad pawar ने एक इंटरव्यू में ही ये बात कही हुई है। शादी से पहले उन्होंने अपनी पत्नी प्रतिभा पवार के सामने एक ही संतान पैदा करने की शर्त रखी थी कि एक ही पत्नी, एक ही बच्चा पैदा करेंगे, चाहे वो आप देखिए लड़का हो या फिर लड़की हो। इसके बाद आप जानते हैं कि 30 जून उन्नीस सौ उनहत्तर को पुणे में सुप्रिया का जन्म होता है। सुप्रिया सुले, जिसे आप लोग जिन्हें जानते हैं ना, लोकसभा सदस्य हैं वर्तमान में।
तो इनका जन्म होता है। और चवालीस साल पहले यह निर्णय लेना काफ़ी कठिन हुआ करता था, लेकिन उन्होंने यह करके दिखाया। और अभी भी आप लोग सभी जानते हैं कि उनकी एक ही पत, एक ही क्या है, बेटी है। और इसी तरह की खुली सोच के परिवार में जन्म लेने वाली सुप्रिया को बचपन से ही अपने फैसले खुद लेने की आज़ादी मिली। परिवार की ओर से कभी कोई दबाव भी नहीं रहा है, चाहे वह शिक्षा हो या फिर शादी का मामला हो। और मुझे लगता है कि उस समय तो आप देखिए और बेटे का चलन होता था, पितृसत्तात्मक समाज था कि पिता के बाद अगर आप देखिए पुत्र नहीं है किसी परिवार में तो मानते थे कि इसका क्या होगा। आज भी आप देखिए, इसीलिए आप देखिए कि क्या अभी भी बेटियों के साथ भेदभाव किया जाता था, लेकिन sharad pawar ने ऐसा नहीं किया। तो ये अच्छी बात है। मुझे लगता है कि नेता अगर इस तरह के कदम उठाते हैं तो अच्छा संकेत जाता है समाज में। तो यही कहानी रही है sharad pawar की। आप भी बताइए, अगर किसी और के बारे में बात करनी है तो उसके बारे में भी हम लोग बात करते रहेंगे, ठीक है।